Hello everyone, welcome to a class of TYBCom 6th semester. आज हम स्टार्ट करने वाले हैं Cost Accounting का थर्ड चैप्टर कर रहे हैं हम लोग। ये है Contract Costing. हमने marginal costing, process costing already किया हुआ है, बटन में चेक करें बच्चों, और नीचे डिस्क्रिप्शन में भी लिंक है। सारे लेक्चर ऑर्डर वाइज देखें। जैसे आज हम इसका इंट्रोडक्शन कर रहे हैं तो लेक्चर नंबर 1 रहेगा ये। उसी तरह से मार्जिनल Costing, प्रोसेस Costing, ये सारे वीडियो आप लिंक पे देखें। फाइनेंशियल अकाउंटिंग का भी एक टॉपिक हुआ है, वो भी चेक करें। तो चलते हैं हमारे इंट्रोडक्शन की तरफ। सिंपल है Contract Costing का। इसका जो मेन पार्ट है ये फॉर्मेट है हमारा। फॉर्मेट, uh, कॉन्ट्रैक्ट अकाउंट बनेगा, डेबिट क्रेडिट है हमारे पास, uh, सारे एक्सपेंसेस डेबिट में डालने हैं, कॉस्ट ऑफ मटेरियल है, लेबर है, डायरेक्ट एक्सपेंस है, कभी प्लांट वगैरह या कोई एसेट्स परचेज किया वो इनडायरेक्ट एक्सपेंस, कॉमन प्लांट। अभी कॉमन प्लांट में देखो ये थोड़ा ध्यान देना, डेप्रीशिएशन और यूजर चार्जेस और कॉस्ट, यानी आपको एसेट का डेप्रीशिएशन लिखना है या तो कॉस्ट लिखना है। वाइसे वर्सा इसके अपोजिट में इसका रिटर्न डाउन वैल्यू वो लिखना है, यानी, अ, सिंपल वे में क्लोजिंग बैलेंस, यानी यहाँ ओपनिंग बैलेंस है, यहाँ क्लोजिंग बैलेंस है। तो बच्चों ओपनिंग और क्लोजिंग माइनस करेंगे तो डिफरेंस क्या आता है, डेप्रीसिएशन। तो आप ओपनिंग और क्लोजिंग लिखने के बजाय डायरेक्टली डेप्रीसिएशन लिखें। तो जैसे यहाँ पे भी लिखा है प्लांट एट साइट, यानी ये क्लोजिंग बैलेंस हुआ। तो ये पार्ट हम नहीं करने वाले ना, प्लांट एट साइट या डब्ल्यू डी ये सब नहीं बताएँगे, हम सिर्फ डायरेक्टली डेप्रीशिएशन बताएँगे। दोनों मेथड बता रहा हूँ मैं, मगर सिंपल है कि भाई एक ही एंट्री पास करो, तो दो एंट्री पास करने के बजाय हम एक ही एंट्री पास करेंगे। तो directly we are going to write depreciation instead of cost and plant at site. ये सबके डबल हेडेक है हमारे लिए। और इसका क्रेडिट साइड में, अ, ये तो रेयर एंट्री है तो ना के बराबर आती है। हमारा जो मेन पार्ट है इसलिए हाईलाइट किया है मैंने क्रेडिट साइड में डब्ल्यू आई पी। इसमें जो मेन होगा work certified, work uncertified, material on hand, plant and site हम नहीं यूज करने वाले। इंट्रोडक्शन है इसलिए बता रहा हूं मैं। फिर लास्ट में आप डेबिट और क्रेडिट बंद करेंगे, आपका बैलेंसिंग फिगर आएगा नोशनल प्रॉफिट। इसको टोटल करके नीचे ब्रॉड डाउन करेंगे, यहाँ कैरिड डाउन, यहाँ ब्रॉड डाउन, जो भी नोशनल प्रॉफिट है उसको अब सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है बाइफिकेट करना, transfer to P N L and W I P.
तो पीएनएल में कितना जाएगा, डब्ल्यूआईपी में कितना जाएगा, ये नोशनल प्रॉफिट। जैसा हज़ार आया तो 500 500 जाएगा या 250 750 जाएगा, इट डिपेंड। और ये डिपेंड करने के लिए एक और चीज़ें हैं, फॉर्मूला है, परसेंटेज है, वो आपको बाय हार्ट करना है, लिख के रखे बच्चों। तो पहले ये बाइफिकेशन समझा दूं कि भाई ये जो नोशनल प्रॉफिट आएगा इसको आप बाइफिकेट किस तरह करना। तो आपको पहले पीएनएल ढूंढना है कि पीएनएल में कितना ट्रांसफ़र करना है, बचा कुचा फिर डब्ल्यूआईपी में जाएगा। तो पैटर्न याद रखें बच्चों, डेबिट में मैक्सिमम एंट्री है, डेप्रीशिएशन पे ध्यान देना, और क्रेडिट साइड में डब्ल्यूआईपी हेडिंग हम हमेशा लिखेंगे। वर्क सर्टिफाइड, वर्क अनसर्टिफाइड ये रहने वाला है हर सब में। Notional profit maximum notional profit ही आता है। अगर लॉस आया, सपोज कभी आपका डेबिट बड़ा हो गया, क्रेडिट छोटा हो गया, लॉस आया, और लॉस आता है तो फिर आपको ये नीचे का पार्ट बाइफिकेशन वाला पार्ट करना ही नहीं है, ने नोशनल लॉस लिख के आपको सम यहीं ख़त्म करना है। तो आगे कैलकुलेशन हो, ऐसा हो नहीं सकता है, तो आपको कैलकुलेशन आने वाला है, यानी नोशनल प्रॉफिट निकालना ही है, फिर इसको ट्रांसफ़र करना है और उसको बाइफिकेट कर। बाइफिकेशन में आपको ध्यान देना है पीएनएल पे, ठीक है। तो ये किस तरह से बाइफिकेट करना है वो बता दूं आपको मैं। तो notional profit transfer to PNL बच्चों, तो यहाँ पे आपको सबसे पहले परसेंट ऑफ वर्क सर्टिफाइड ढूंढना होता है। उसका फॉर्मूला यहाँ पे दिया हुआ है मैंने, cost of work certified divide by value of contract into hundred, ये दिया रहेगा क्वेश्चन में। तो इससे पहले परसेंटेज ढूंढना। अब परसेंटेज आने के बाद अगर 25 से कम है तो पीएनएल में कुछ नहीं जाएगा, सारा का सारा डब्ल्यूआईपी में ट्रांसफर होगा। 25 से 50 है तो one third into notional profit into cash receive divide by work certified. तो ये फॉर्मूला है, इसको परसेंटेज पहले कैलकुलेट करेंगे, फिर देखेंगे क्या तक परसेंटेज का काम हुआ है, फिर ये सारे फॉर्मूला आएंगे। 100% हुआ तो पूरा पीएनएल में जाएगा और डब्ल्यूआईपी नील हो जाएगा, ये ना है मतलब आने वाला नहीं है, एक आध सब में हुआ तो। और ये नील वाला भी बहुत कम ही होता है क्योंकि आपका पूरा का पूरा पीएनएल में बाइफिकेशन करना ही पड़ता है आपको। और उसमें भी सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है ये हैशटैग मारा है मैंने नियर कंप्लीशन, इसके बहुत सारे फॉर्मूला है, इसलिए पहले से मैंने लिख के रखा है यहाँ पे। नॉर्मल जो बेसिक फॉर्मूला है estimated profit into cash receive divide by contract price. इसके अलावा भी ये सारे फॉर्मूले आते हैं, एक दो तीन चार पांच फॉर्मूला और लिखा है मैंने। तो बच्चों इसको लिख के रखना, सम के टाइम पे आपको कुछ भी कहीं भी यूज़ हो सकता है। तो इंपॉर्टेंट है, इसको लिख के रखें, बाय हार्ट करें, फॉर्मूला याद रखें, पहले परसेंटेज ढूंढना है। हाँ, कभी-कभी सब में आपको रेडीमेड परसेंटेज दे देता है, तो फिर ये परसेंटेज की जरूरत नहीं पड़ती, डायरेक्टली अप्लाई करो, फॉर्मूला लगाओ और आपका नोशनल प्रॉफिट ट्रांसफर का पीएनएल का फिगर मिल जाएगा। तो यही इंपॉर्टेंट है, फिर से बता दूं, आपका नोशनल प्रॉफिट जो आएगा ये, इसको यहाँ ब्रॉड डाउन करेंगे, बाइफिकेशन समझना पीएनएल में कितना जाने वाला है, और पीएनएल में जाने के लिए आपको पहले परसेंटेज चाहिए, परसेंटेज के बाद आपको जज करना है कहाँ पे फिट बैठ रहा है, उसके बाद फॉर्मूला अप्लाई करेंगे, आपका पीएनएल का नोशनल प्रॉफिट मिल जाएगा और जो भी बैलेंस है डब्ल्यूआईपी में जाएगा। सिंपल टॉपिक है, सिंपल चैप्टर है, ठीक है। तो डायरेक्टली इसके सम की तरफ स्टार्ट करेंगे हम लोग आज। क्वेश्चन नंबर वन लिया है मैंने, थर्टी फोर अक्टूबर थर्टीन है, ए अंडर टू का कॉन्ट्रैक्ट नंबर सेवन एट सिक्स, जिसकी कीमत है, कॉन्ट्रैक्ट प्राइस है दो लाख। The following information is available in respect this contract accounting thirty first December दो हज़ार तेरह। अभी देखो बच्चों, सबसे पहले ना कॉन्ट्रैक्ट में आपको मंथ इंपॉर्टेंट होता है। अक्टूबर से शुरू हुआ है थर्टी फर्स्ट अक्टूबर दो हज़ार थर्टीन को, और ईयर एंड है थर्टी फर्स्ट दिसंबर। अक्टूबर तो हट गया, नवंबर दिसंबर दो महीना, कितना हो रहा है बच्चों, दो महीने का, यानी ये जो भी कॉन्ट्रैक्ट है दो महीने का, इसको जहन में रखना, इसको ध्यान रखना। फिर क्या होता है, वर्क सर्टिफाइड दिया हुआ है, वेजेस पेड है, मटेरियल सप्लाइड है, अदर एक्सपेंस है, प्लांट सप्लाइड ऑन फर्स्ट अक्टूबर बीस हजार का, अक्टूबर में सप्लाइड हुआ प्लांट। अच्छा, यहाँ पे तारीख एक है और अपना थर्टी फर्स्ट दिसंबर है, यानी ये कितना महीना हो गया, क्योंकि अक्टूबर अभी गिनना पड़ेगा, अक्टूबर नवंबर दिसंबर तीन महीना हुआ। और अनसर्टिफाइड दिया हुआ है, material unused lying at side, यानी क्लोजिंग स्टॉक, हमने क्रेडिट साइड लिखना है। Wages due but not paid, यानी वेजेस के ऊपर एडजस्टमेंट है, ध्यान रखना, पंद्रह हजार में छह सौ प्लस करना। फिर बोला डेप्रिशिएशन दे प्रोवाइड करना है, डेप्रिशिएशन ऑन प्लांट है, तो ये जो डेट दिया हुआ ध्यान रखना, क्योंकि डेप्रिशिएशन हमेशा पर एनम होता है, साल का। हमने तो तीन महीने यूज किया, तो तीन महीने का depreciation. Prepare a contract account in the books of A, अच्छी बात है, कॉन्ट्रैक्ट अकाउंट बनाएंगे। अब हमेशा ना डब्ल्यू आई पी से स्टार्ट कर दो, क्योंकि यहाँ पे आपको दो चीज लिखनी है, work certified, work uncertified. Work certified चालीस है, वर्क अनसर्टिफाइड हजार है। और यहाँ पे हम लोग और एक लिखते हैं क्लोजिंग स्टॉक ऑफ मटीरियल, ये दिया था मेरे ख्याल से, ये आठ सौ, वो भी लिख लेते हैं। अब सारे डेबिट साइड में आ जाते हैं, मटीरियल है, वेजेस पंद्रह हजार, एडजस्टमेंट है, तो इनर कॉलम में लिख दो, प्लस कर दो छः सौ, पंद्रह हजार छः सौ बाहर आ गया। फिर अदर एक्सपेंस है और प्लांट आया ना, आप प्लांट देखो अभी या तो आप बीस हजार इधर लिखो और डब्ल्यू डी वी यहाँ लिखो, तो बीस हजार डब्ल्यू डी वी, दो चीज लिखने से अच्छा है आप डायरेक्टली डेप्रिसिएशन फिगर लिखो। ये याद रखना तीन महीने का है, तो बीस हज़ार पे दस टका दो हज़ार आया, दो हज़ार into three divide by twelve, तो तीन महीने के हिसाब से आता है आपका पाँच सौ। और कुछ रहा नहीं है तो सिंपल चीज़ है, टॉपिक बहुत सिंपल लगा मेरे को, तो इसको सिंपली क्लोज कर देते हैं। आपका क्रेडिट ही बढ़ा रहता है, नोशनल प्रॉफिट आया। अब नोशनल प्रॉफिट को यहाँ पे ब्रॉड डाउन करते हैं। अब इनको बाइफिकेट करना है कि पीएनएल में कितना जाएगा, डब्ल्यूआईपी में कितना जाएगा, ये इंपॉर्टेंट पार्ट है। तो सबसे पहले मैंने बोला था आपको परसेंटेज चाहिए, तो आपका परसेंटेज ऑफ वर्क सर्टिफाइड कितना है, तो परसेंटेज का फॉर्मूला क्या बताया था मैंने, cost of work certified divide by value of contract into hundred. Cost of work certified है अपने पास चालीस हजार, वैल्यू ऑफ कॉन्ट्रैक्ट बोला था उसने दो लाख, तो सिंपली ये चालीस हजार को दो लाख से डिवाइड करेंगे इंटू हंड्रेड, यानी परसेंटेज आ गया आपका बीस परसेंट। अब परसेंटेज आने के बाद चेक करने का, तो ये बीस परसेंट यानी अप टू ट्वेंटी फाइव से कम ही है ना, पच्चीस से कम है, तो इसका मतलब होता है पीएनएल में कुछ भी नहीं जाएगा, सारा का सारा अमाउंट जाएगा आपका डब्ल्यूआईपी में। तो ये क्लोज भी कर दे यहाँ पे इसको। और ये चीज़ समझानी थी मुझे, पहले परसेंटेज ढूंढना, फिर चेक करना क्या अप्लाई करना है फॉर्मूला। यहाँ पे बीस आया यानी नील वाला कैटेगरी, तो पीएनएल नील हो गया और पूरा चलेगा डब्ल्यूआईपी में। तो होप सो, अ, क्वेश्चन और सा-, समझ में आ रहेगा। सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है यही वाला पार्ट है हमारा पीएनएल और डब्ल्यूआईपी वाला। तो आपको ये फॉर्मूला नॉर्मली परसेंटेज दिया रहता है डायरेक्टली कि भाई इतना परसेंटेज काम हो गया। कभी-कभी परसेंटेज देगा, कभी-कभी one third two third directly बोलता है। तो वो चीज़ समझना फर्स्ट स्टेप। दूसरा स्टेप है परसेंटेज को सही जगह पे फिट करना, कहाँ पे कौन सा फॉर्मूला अप्लाई होगा, और अप्लाई करके डायरेक्टली आपका आंसर निकाल दो। तो होप सो क्वेश्चन और चैप्टर समझ में आएगा आपको। सारे वीडियो को ऑर्डर वाइज देखना, लेक्चर वाइज देखना। होप सो यहाँ तक कोई डाउट नहीं है बच्चों। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में जल्दी मिलेंगे। Thank you, thank you for watching the video. God bless you.